हाँ जी, तो आज क्लास नंबर सिक्स है हमारी और आज इस चैप्टर का दी एंड होने वाला है, क्योंकि आज यहाँ पर हम लोग लास्ट टॉपिक की बात कर रहे हैं। चैप्टर नंबर हमारा कौन सा था? चैप्टर नंबर हमारा सर फर्स्ट है nature and significance of management. और आज जो हम लास्ट टॉपिक की बात करेंगे उसका नाम है क्या? Coordination. क्या नाम है? बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है Coordination. सर ये वर्ड हमने ऐसा नहीं है कि इस चैप्टर में ही सुना है, कोऑर्डिनेट करना आपस में, ये बात हम लोगों ने पहले भी सुनी है, तो इसलिए मैं आपको मौका दूंगा कि आप Coordination का मतलब एक बार ट्राई करें। क्या लगता है भाई, कोऑर्डिनेट कर लो भाई आपस में। क्या होता है जब हमारे स्कूल की काउंटीज होती हैं, अभी लास्ट ईयर इलेवेंथ स्टैंडर्ड में काउंटी हुई थी कि नहीं हुई थी वंश? तो काउंटी हुई थी तो भाई आपस के अंदर एक, एक मेन बंदा होता था जो आपकी पार्टी ऑर्गेनाइज करता है। मान लो ये है वो बंदा ऑर्गेनाइजर जिसको हम बोलते हैं, बिल्कुल ये बंदे ने जिम्मेदारी ले रखी है ऑर्गेनाइज कराने की आपका सारा प्रोग्राम। तो ये बंदा अलग-अलग बंदों से तालमेल बना के रखता होगा कि नहीं रखता होगा, बस इतना बता दो। अगर ये बंदा किसी भी लेवल पर तालमेल बनाने से रह जाए, या कह लो किसी पॉइंट पे ये तालमेल नहीं बना पाए, मान लो इसने मेन बंदे से जो आपका जहाँ पर आपका जो क्लब है वहाँ पर उसने बात कर ली है, बात बन गई है, उसके बाद जो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू आप लोग जाओगे उस क्लब तक वहाँ भी बात कर ली है, कैटरिंग की भी मान लो बात कर ली है, सब कुछ कर लिया, ये वाला एलिमेंट भी कर लिया, ये भी कर लिया, लेकिन यहाँ अगर वो रह गया किसी रीज़न की वजह से, तो एंड प्रोसेस कभी अचीव, एंड जो सपना है ना सर, ऑसम सी पार्टी होनी चाहिए सर, मज़ा आ जाएगा, तो वो एंड क्यों इसने बात क्यों नहीं करी, इसने जो ये वाला पॉइंट जो नहीं करा इस बंदे ने, इस ऑर्गेनाइजर ने, ये जो ये आखिरी पॉइंट नहीं करा सर, वो तो था किसका, बढ़िया से किसका। अब सर डीजे नहीं है, पार्टी ऑर्गेनाइज करा रहा है बंदा, देखो सर पूरा मूड अपसेट हो गया, क्या बताएं आपको। इस बंदे ने बहुत अच्छा तालमेल करने की कोशिश तो करी है सर, देखो ना कितने बढ़िया तरीके से यहाँ भी उसने फुलफिलमेंट करी, यहाँ भी उसने तालमेल की बात करी, यहाँ भी करी, यहाँ भी करी, यहाँ भी करी, और वो रिलैक्स्ड हो गया और गलती से स्किप हो गया डीजे वाला एलिमेंट। तो एंड जो पर्पस था ना, जो स्टूडेंट्स थे ना इलेवेंथ क्लास के, वो बाहर जब निकले, क्योंकि पार्टी में तो बेचारे क्योंकि पैसे दे चुके थे, तो पार्टी से बाहर जब निकले तो आपस में इन लोगों को इतना मूड अपसेट, इन्होंने बोला यार बेड़ा गर्क कर दिया। भले ही खाना बहुत अच्छा था वंश, भले ही खाना बहुत अच्छा था, हर फैसिलिटी अच्छी थी, लेकिन सर फैसिलिटी का क्या करें जब तक डांस फ्लोर पर डांस ही नहीं करा फ्रेंड्स के साथ, तो कैसे मेमोरेबल बनती वो पार्टी हमारी। तो बिल्कुल मूड अपसेट हो गया। इसका मतलब सर Coordination का मतलब है सबका साथ सबका विकास, हाँ कि ना? सबका साथ मतलब सर हर लेवल पर चाहिए होगा। मैंने बोला हर लेवल पर चाहिए, हर एक चीज़ के अंदर Coordination ज़रूरी है, हर जगह पर साथ मिलेगा तो जाके जो एंड पर्पस हम लोग ढूंढ रहे हैं ना वो पूरा हो जाएगा हमारा बढ़िया तरीके से, जैसा कि हम लोगों ने एक्सपेक्ट इसका मतलब Coordination का मतलब यही है, सबका साथ सबका विकास। हर बंदे को साथ में लेके चलो, वो बंदा तीसरे का साथ दे, तीसरा चौथे का साथ दे, चौथा पांचवे का साथ दे और पांचवा छठे का साथ दे। इस तरीके से one plus one plus one plus one plus one, ये सब लोग अगर एक्यूमुलेट करके अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करें, अगर ये लोग सब एक्यूमुलेट करके एक साथ इकट्ठे होके बढ़िया तरीके से काम करें, तो ही एंड जो गोल मैंने कहा था, एंड गोल, और सब लोग जानते हैं सर एंड गोल की अगर आप बात करते हो तो पूरे चैप्टर में हमने यही सीखा, एक ऑर्गेनाइजेशन का एंड गोल तो सर होता है खूब खूब क्या कमाना, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन की तरफ। ऑर्गेनाइजेशन ओपन ही सर इसलिए होती है, खुलती इसलिए है, धंधा क्यों खोलता है कोई बंदा, ताकि वो खूब सारा बढ़िया तरीके से क्या कमा सके, मुनाफा कमा सके। इसका मतलब सर अभी तक जितनी Coordination की कहानी आपने समझाई है उससे ये बात समझ में आती है कि हर बंदा अगर इंडिविजुअल तरीके से काम करने का सिर्फ सोचेगा कि भाई मेरी ये ड्यूटी है, मैं तो ये कर रहा हूँ, बस मुझे तो इतना ही पता है। दूसरा बंदा भी फिर कह रहा है कि भाई मेरी तो ये ड्यूटी है, मैं तो इतना ही काम करूंगा, बस मुझे फिर नहीं लेना देना किसी चीज से। ऐसे बात बनने वाली वंश नहीं है। अगर मैं बोलूं, अगर मैं याद कराऊं वो सुनहरे दिन, सर कौन से सुनहरे दिन? सर हम लोगों ने तो 2011 का ही वर्ल्ड कप देखा है, 83 में तो हम पैदा भी नहीं हुए थे, तो हमें तो ये याद है वर्ल्ड कप। हाँ कि ना वंश? क्या सर मजेदार बातें थी, जरा बताओगे यहाँ सर Coordination का एग्जांपल आप दे सकते हो? मैंने बोला मैं कोशिश करता हूँ, देखो कितने मजे से बात समझ में आएगी। Coordination ही तो हुआ था भाई, मुझे बताओ एंड गोल क्या था? एंड गोल तो सबका एक ही था भाई वंश, क्या था end goal? Sir world cup जीतना है, ट्रॉफी जीतनी है सर, बात खत्म। वर्ल्ड कप हमारी ही कंट्री में हो रहा था, याद होगा, और ये वर्ल्ड कप हमारे पास ही आना चाहिए, इसलिए सब लोगों का एंड गोल तो था वर्ल्ड कप की ट्रॉफी अपने ही कंट्री that is India के अंदर आनी चाहिए। लेकिन मुझे बस एक चीज़ बताओ, जब हम 11 खिलाड़ी खेल रहे होते थे, 11 प्लेयर्स खेल रहे होते थे ऑन द ग्राउंड फील्ड, ये रही हमारी पिच, ठीक है वंश, ऐसा ही कुछ होता है, यहाँ भी प्लेयर होते हैं, एक ये रहा, एक यहाँ पर भी होता है, ये wicket keeper M S Dhoni ji हमारे, ये दूसरे कुछ प्लेयर्स हमारे, हाँ कि ना, एक यहाँ और एक यहाँ, कितने हो गए प्लेयर अभी, 8 हुए हैं, है ना, ये बॉलर हो गया 9, अब 9 हो गए, 10 हो गए हैं, और ये मान, मान लो ये पीछे भी हम लोगों ने पीछे भी खड़ा कर दिया, इस तरीके से हमने प्लेयर्स खड़े कर दिए। मुझे बताओ हर इंडिविजुअल प्लेयर, सच बताओ जब अपने घर से निकला होगा तो सोचा होगा ना उसने कि यार मैं तो वर्ल्ड कप में 100 रन मारूंगा ही मारूंगा, 2 सेंचुरीज तो कम से कम मारूंगा, बस मुझे इतना पता है। एक होगा थोड़ा और ज़रा अग्रेसिव प्लेयर, उसने कहा होगा भाई मैं तो 30 बॉलों पर ही 50 मारने का सोचूंगा।
इस बंदे ने भी कुछ सोचा होगा कि मैं पाँच विकेटें लूँगा कम से कम पाँच मैचेस में तो पक्का। एक ने सोचा होगा मैं तो दो तीन मिड इन ओवर तो डालूँगा जो कोई वर्ल्ड कप में नहीं कर पाएगा मिड इन ओवर डालना, मैं डाल के दिखाऊँगा। रविंद्र जडेजा ने सोचा होगा मैं दो तीन डायरेक्ट हिट्स तो मारूँगा ही मारूँगा। हाँ कि ना, सब लोगों का अपना पर्सनल तो है ही ना कुछ ना कुछ। हर बंदा जब काम करता है तो पर्सनल ऑब्जेक्टिव तो हर बंदे का ही होता है कि मेरे को वाह वाह मिले, मेरे को फायदा मिले। हर बंदे का सर ऐसा पर्सनल ऑब्जेक्टिव होता होगा। लेकिन मुझे एक चीज बताओ, अगर टीम की रिक्वायरमेंट, वंश, अगर टीम की रिक्वायरमेंट है क्या कि भाई टीम को चाहिए सिर्फ और सिर्फ मान लो कितने रन, ज़्यादा रन मैं कहूँगा कितने, 380 रन चाहिए 50 ओवर में, और एक प्लेयर, ये जो प्लेयर है मान लो, इन्होंने सोचा है कि भैया मेरे को ना इस मैच के अंदर ना आउट नहीं होना है। वंश क्या नहीं होना है? मैं ये सोच के आया हुआ कि जब मेरा साउथ अफ्रीका के साथ मैच है ना, जो कि ये वाला मैच है जिसमें साउथ अफ्रीका ने कितने रन बना दिए हैं, 380, मेरे को उसके अंदर आउट नहीं होना है। ये उसका कौन सा ऑब्जेक्टिव हुआ? पर्सनल ऑब्जेक्टिव है। मुझे बस एक चीज़ बताओ, अगर ये बंदा ओपनिंग पे आया और 380 रन का टारगेट चेस करना है, तो सच सच बताओ, ये क्योंकि सोच के आया कि इसको आउट नहीं होना है, तो ये बहुत ही कैसे माइंड से खेल रहा होगा, क्योंकि इसका खुद का जो सोल पर्पस है वो क्या है कि मुझे आउट नहीं होना। आउट नहीं होना इस चक्कर में बहुत ही डिफेंसिव खेलता है, हर बॉल को स्ट्रोक कर देता है बस धीरे धीरे और रन नहीं बना रहा बिल्कुल भी। सच बताओ क्या एंड गोल अचीव हो पाएगा, इंडिया ये मैच जीत पाएगी? इसका मतलब सर समझ में आ गई, हर बंदे के, हर एक इंडिविजुअल के किसके पर्सनल ऑब्जेक्टिव को एक थ्रेड के थ्रू, एक थ्रेड के थ्रू सर बांधना है, ताकि उसके एफर्ट्स, तो ऑब्वियसली पर्सनल ऑब्जेक्टिव जो हर एक जो इंडिविजुअल है वो एफर्ट कर रहा है कि एफर्ट ही नहीं कर रहा है? एफर्ट तो कर रहा है, लेकिन सर उनके एफर्ट को कुछ इस तरीके से पिरोना है उस धागे के अंदर ताकि वो कन्वर्ट हो जाए। क्या हो जाए वंश? ऑर्गेनाइजेशन के कौन से इंटरेस्ट के लिए? हाँ, तो Coordination एक ये थ्रेड है जिसकी मदद से हम एक इंडिविजुअल के पर्सनल ऑब्जेक्टिव को, उसके करे हुए एफर्ट्स को कन्वर्ट करते हैं किसमें? जनरल इंटरेस्ट में। जनरल इंटरेस्ट मतलब जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन का क्या होगा, कॉमन गोल होगा। हम उसे कहेंगे तेरे में बहुत टैलेंट है यार, लेकिन तू आज ऐसा मत सोच कि तेरे को आउट नहीं होना, क्योंकि टारगेट है 380 का, तो तू तेज तेज स्ट्रोक करके खेल, बढ़िया तरीके से खेल और पावर प्ले का फायदा उठा और हिटिंग कर, ताकि हमारा 380 का सपना पूरा हो सके। तो एक बंद, अब यहाँ पर इसको किसने डायरेक्शन दी होगी? ये प्लेयर का नाम मान लो मिस्टर ए है, इसको बी ने कोऑर्डिनेट करा होगा कि नहीं करा होगा?
बी ने क्या बोला होगा कि भाई देख, इस समय अपने पर्सनल इंटरेस्ट को मत देख, अगर हम कॉमन गोल मतलब अगर इस मैच को जीतना चाहते हैं और कितने रन को चेस करना चाहते हैं, तो तेरे को अपने पर्सनल इंटरेस्ट छोड़ने पड़ेंगे और उसको जनरल इंटरेस्ट मतलब टीम के कॉमन इंटरेस्ट के लिए, कॉमन गोल को अचीव करने के लिए तेरे को अपने एफर्ट्स को भी कन्वर्ट करना पड़ेगा। आपस में बताओ, ए ने बी को तालमेल दिया कि नहीं दिया? सबका साथ सबका विकास होगा कि नहीं होगा इससे? हाँ, तो Coordination का और कुछ मतलब नहीं है। Coordination का मतलब यही है कि जो इंडिविजुअल एफर्ट्स हैं उनको कलेक्टिव करना, उनको कनेक्ट करना, उनको सिंक्रोनाइज करना, ताकि हर एक इंडिविजुअल के करे हुए एफर्ट्स मिल के हमें कौन सा सपना हमारा पूरा कर दें। तो ये सिंपली बोलूँ तो यूनिटी ऑफ एक्शन वाली बात हो रही है कि सब लोग अगर मिलके काम करेंगे, एक साथ काम करेंगे, तभी कॉमन गोल अचीव हो सकता है। उसी को हम लोग Coordination भी बोलते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं है वंश? बिल्कुल क्लियर हो गई? चलो, ये तो हमने वर्ल्ड कप के थ्रू जाना Coordination का मतलब क्या है। अब मैं बात करता हूँ थोड़ा सा प्रैक्टिकल आपसे, एक फैक्ट्री का एग्जांपल मैं लेता हूँ। मान लो एक इंडस्ट्री है, वो क्या मैन्युफैक्चर करती है वंश? पेन मैन्युफैक्चर करती है, ठीक है। ये पेन मैन्युफैक्चर करती है और इनके अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है। बड़े बढ़िया बिजनेस है, बड़ा बिजनेस है, अलग-अलग डिपार्टमेंट है। ये जो पहला डिपार्टमेंट है वंश, वो कौन सा डिपार्टमेंट है? वो है हमारा सेल्स डिपार्टमेंट। कौन सा डिपार्टमेंट? सेल्स डिपार्टमेंट को अभी-अभी, बस अभी-अभी मेल आया है और इनको एक ऑर्डर रिसीव हुआ है। सेल्स डिपार्टमेंट को क्या रिसीव हुआ है? ऑर्डर मिला है। कितने यूनिट्स बेचने का? कितने यूनिट्स पेन के? दस हजार यूनिट्स बेचने का इनको अभी-अभी ऑर्डर रिसीव हुआ है, ठीक है भाई। भाई वंश मुझे बताओ, ये सेल्स डिपार्टमेंट को दस हजार यूनिट्स बेचने हैं, ये बेचना सिर्फ और सिर्फ तभी पॉसिबल होगा जब इन दस हजार यूनिट्स की क्या हुई होगी? प्रोडक्शन हुई होगी, बने होंगे तो सेल्स डिपार्टमेंट वाले उसको बेच सकता है ना। ये हमारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है। इसका मतलब सेल्स डिपार्टमेंट पूरा का पूरा किस पर डिपेंडेंट है? क्योंकि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर अगर दस हज़ार पेन्स बने होंगे तभी तो सेल्स डिपार्टमेंट को जो ऑर्डर रिसीव हुआ है वो उसको एग्जीक्यूट कर पाएगा, हाँ कि ना? अब भाई प्रोडक्शन डिपार्टमेंट वाला भी सर क्या किसी पर डिपेंडेंट है? मैंने बोला बिल्कुल डिपेंडेंट है। बताओगे किस पर? वो डिपेंडेंट है किस पर? अब परचेज वाले ने अगर रॉ मटेरियल खरीद के रखा होगा सर, पेन बनाने से रिलेटेड जो रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड होता है, अगर वो नहीं खरीद के रखा होगा तो क्या कर पाएगा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट? वंश पक्का ये वाली बात क्लियर है? तो सिंपल सी बात है, परचेज डिपार्टमेंट जरूरी है किसके लिए? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए। और प्रोडक्शन अगर सक्सेसफुल होगी तब जाके वो सेल्स का जो ऑर्डर हमें मिला है वो हम फुलफिल कर पाएंगे। इसका मतलब साफ ये बात समझ में आती है कि अगर हम लोग क्या चाहते हैं, फिर से वही सेम बात आ रही है फिर से, कॉमन गोल जो है, मतलब एंड जो रिजल्ट हम चाहते हैं, मतलब हम दस हज़ार यूनिट्स अगर इस एग्जांपल के हिसाब से बेचना चाहते हैं सर, वो दस हज़ार यूनिट्स इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे पर। अगर सबका साथ सबका विकास वाली बात यहाँ पर नहीं होगी वंश, तो वैसे भी सबका साथ मतलब इसका भी साथ और आपस में इसका भी साथ, अगर ये तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं होंगे, सिंक्रोनाइज नहीं होंगे, कनेक्टिंग नहीं होंगे, तो इनकी बात वैसे भी सर कभी पूरी नहीं हो सकती है। तो यही तो Coordination है। Coordination का मतलब ही ये होता है कि हर एक डिपार्टमेंट जो इंडिविजुअल अपने आप में, सेल्स डिपार्टमेंट वाला सिर्फ अगर अपना ही सोचता रहे कि भाई मेरे को तो ये काम करना है, मैं कर दूंगा, मुझसे और कोई बात ना करे, प्रोडक्शन वाला अपनी चलाए बिल्कुल, और परचेज वाला बस इंडिविजुअल ये सोचे कि हमारा ये काम है, हम ये कर देंगे, हमें कोई कुछ ना बोले। लेकिन सर ऐसे तो बात ही नहीं बनेगी, क्योंकि सर ये जब तक साथ में मिलके काम नहीं करेंगे कभी भी वो पर्पस अचीव, कॉमन गोल जो ऑर्गेनाइजेशन का है, खूब खूब मुनाफा करने का, खूब खूब सेल्स करने का, वो सपना सर कभी पूरा नहीं हो सकता है। तो अगर Coordination का आसान मतलब अगर देखा जाए तो Coordination का आसान मतलब यही है कि जो इंडिविजुअल डिपार्टमेंट्स जो हम लोग बना देते हैं उनको सबको साथ में लेके चलना, आपस में इस तरीके से कोऑर्डिनेट करना ताकि परचेज वाले की रिक्वायरमेंट भी पूरी होती चले, प्रोडक्शन वाले की भी जरूरत पूरी होती चले और सेल्स डिपार्टमेंट का भी काम बन जाए। तीनों के बीच में प्यार मोहब्बत होगा तो ही बात बनेगी। अगर एक दूसरे के अगेंस्ट हैं ये लोग, एक दूसरे से इनकी बनती नहीं है, तो भाई परचेज वाला बंदा माल बना के भी क्या पता बोले कि नहीं यार अभी तो माल हमें मिला ही नहीं है, अभी तो रॉ मटेरियल आया नहीं है, तो मैं कैसे प्रोडक्शन वाले को भेज सकता हूँ। इस चक्कर में प्रोडक्शन वाला अपनी प्रोडक्शन शुरू नहीं करेगा और सेल्स डिपार्टमेंट को जो ऑर्डर रिसीव हुआ है वो एक समय के बाद कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि सेल्स डिपार्टमेंट ने जिनको ये सामान बेचना था वो कितने ही दिन वेट करेंगे, हाँ कि ना। वंश क्लियर होगी सारी बातें बिल्कुल। अब हम बात करते हैं फटाफट से एक बारी डेफिनेशन की। किसकी definition? Definition of coordination. Vansh, definition of coordination की डेफिनेशन की बात हो रही है। ये बहुत आसान है, अब तो हमें मतलब सारा क्लियर वैसे भी हो चुका है वंश, अब तो बस लिखना बाकी रह गया। लिखूं? Coordination is synchronizing, synchronizing, आसान मतलब इसका ब्रैकेट में लिख देता हूं, कनेक्टिंग, जो एक दूसरे को जोड़ती है, कनेक्टिंग फोर्स, फोर्स मतलब पावर होता है, लिखा हुआ है Coordination is synchronising या connecting force which a manager, which a manager integrate, which a manager integrate the efforts The efforts and activities of different of bunch different departments, अभी बात करिए हम लोगों ने डिपार्टमेंट्स की, different departments working at working at hmm definition थोड़ी बड़ी है, वर्किंग एट डिफरेंट लेवल्स। अब इसको जरा वंश एक बार समझ लेते हैं, ठीक है। वंश एक बार इसको मेरे साथ साथ रीड करेंगे। Coordination is synchronising, synchronising का मतलब है आपस में सबका साथ सबका विकास, that is connecting, आपस में कनेक्ट करके चलना। किसको? Coordination एक कनेक्टिंग फोर्स ही है, फोर्स का मतलब पावर होता है। Coordination is a connecting force which a manager integrate, मतलब इंटीग्रेट मतलब एक साथ लेके चलता है किनके एफर्ट्स को और किनकी एक्टिविटीज को, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के एफर्ट्स और डिफरेंट डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज को एक साथ लेके चलना, और उनकी वर्किंग अलग-अलग लेवल्स पर होती है। ध्यान रखना, मैंने आपको बताया था कि जो लेवल्स ऑफ Management है वो भी तो सर अलग-अलग हिस्सों में बटे हुए हैं, उन हर जगहों पर हर लेवल पर हमें जरूरत पड़ती है किसकी, Coordination की जरूरत पड़ती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ सर टॉप लेवल वालों बंदों को ही क्या चाहिए होती है, Coordination की रिक्वायरमेंट होगी, नहीं। ये जो यहाँ पर लिखा है ना डिफरेंट लेवल्स, ये डिफरेंट लेवल्स का मतलब सर सारे हो गए। सबसे पहले कौन सा लेवल हम लोगों ने सीखा था पिछली क्लास में? टॉप लेवल के बीच में भी क्या Coordination जरूरी है कि नहीं है? आपस में जब तक बात नहीं करेंगे, कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, अपनी बातों को कनेक्ट नहीं करेंगे, तब तक अच्छे प्लान्स वगैरह या स्ट्रेटेजीज नहीं बनाई जा सकती वंश, हाँ कि ना। उसी के बाद बात आई थी मिडल लेवल की। मिडल लेवल वो लेवल होता है जहां पर हम अलग-अलग क्या बना देते थे, डिपार्टमेंट्स बना देते थे, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट, इस तरीके से अलग-अलग डिपार्टमेंट बनाते थे। अभी हम लोगों ने पिछले एग्जाम्पल में यहाँ पर यही तो सीखा कि अगर अलग-अलग डिपार्टमेंट एक दूसरे से कोऑर्डिनेट नहीं करेगा तो कभी भी ग्रुप गोल अचीव नहीं हो सकता है वंश। और सर थर्ड लेवल पे भी क्या Coordination चाहिए? बिल्कुल लोअर लेवल, जहां पर हम बात करते ही किसकी थे सर, वर्कर्स की बात होती थी। वर्कर्स से अगर हमारा तालमेल नहीं होगा तो वर्कर्स ना तो कभी अपना ट्रू फीडबैक हमें दे पाएगा, ना अगर उसको कोई कंप्लेंट है ना वो कर पाएगा, और अगर उसके पास कुछ आइडियाज भी हैं उस चीज़ को बनाने के और अच्छे तरीके से, ज़्यादा प्रोडक्शन करने के तरीके से, अगर वो हमसे डरता है तो वो कभी हमसे कम्युनिकेट नहीं पर, कर पाएगा, तो हम, हमारी उसके साथ Coordination भी कभी नहीं होगी। अगर अच्छे से Coordination होता हमारा वर्कर्स के साथ तो वो भी मोटिवेटेड रहते, और अब वो मोटिवेटेड रहते तो उस चक्कर में क्या होता, हमारी प्रोडक्टिविटी लेवल भी बढ़ जाता, हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाते। तो Coordination हर जगह पर चाहिए, चाहिए ही चाहिए। इसीलिए सर, इसीलिए एक इंपॉर्टेंट बात निकल के आती है, क्या सर?
वंश क्या, उसको हम यहाँ लिखेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कहा जाता है Coordination is the, Vansh, coordination is the essence of management. Coordination is the sir essence है, चाहिए ही चाहिए Management के हर फंक्शन पे, चाहे फिर वो प्लानिंग हो, ऑर्गेनाइजिंग हो, स्टाफिंग हो, डायरेक्टिंग हो या कंट्रोलिंग हो, एट ऑल लेवल्स Coordination के बिना। Coordination का मतलब सर बड़ा आसान है, तालमेल वाली बात है। अब वही वाली बात है, मम्मी को बोला मम्मा कोरोना चल रहा है भाई आज तो कुछ ब्रेड रोल वगैरह खिला दो, भाई वो Coordination जब तक नहीं होगा ना तो आपको ब्रेड रोल भी नहीं मिलने वाले हैं। सर क्यों? एग्जाम्पल मैंने बोला घर पे ब्रेड ही अवेलेबल नहीं है, तो सबसे पहले क्या करा आपने, कोऑर्डिनेट करा सब्जी वाले के साथ। आपने बोला भैया मुझे सब्जी दे दे, सब्जी वाले से सब्जी ली तो पता चला, हाँ, मतलब उससे सब्जी ली, आलू भी लिए, और फिर किसी बेकरी शॉप से आपने ब्रेड ली, कहीं से आप लोगों ने फिर और मसाला वगैरह लिया उससे रिलेटेड, तब जाके घर पे आए तो फिर गैस की भी ज़रूरत थी, गैस वाले से भी बात करी, मान लो गैस का सिलेंडर भी अवेलेबल नहीं था। उसके बाद ऑयल डाला, सब कुछ करा, और फिर एंड में बात नहीं बनी, सबने बोला मम्मी भाई पिचकू कहाँ है, सॉस कहाँ है, वो सॉस ली, तब जाके जब खाना लगे तो पता चला कॉफ़ी नहीं है या चाय नहीं है, फिर कॉफ़ी या चाय की भी डिमांड हुई, तब जाके एक कंप्लीट टेस्टी इवनिंग खाना हमें मिल पाया। बताओ हाँ कि ना? तो आपस में Coordination तो सर हर जगह पर ही चाहिए, ये बात तो क्लियर है। अब मैं स्टूडेंट की बात करूं, अगर मैं वंश की बात करूं कि वंश मेरे लाल तैयारी कैसी चल रही है, वंश ने बोला लोहित सर तैयारी ठीक चल रही है। मैंने बोला यार ये तो तू मेरी बात बता रहा है, अपनी बता तैयारी कैसी चल रही है। तो वंश ने बोला लोहित सर क्या हो गया, आप मेरे से गुस्सा लग रहे हो आज। मैंने बोला यार नहीं गुस्सा नहीं हूँ, लेकिन ज़रा मैं कुछ एक दो सवाल पूछता हूँ कि अगर मुझे तेरे को टॉप परफॉर्म कराना है, अगर मेरे को सपना पूरा कराना है हंड्रेड मार्क्स का, तो जो एम सी क्यूज दिए थे वो करे? वंश कह रहा सर करे। मैंने बोला जो ऑनलाइन सब्जेक्टिव टेस्ट रखा था वो करा? वंश कह रहा सर करा। मैंने बोला क्या बात है भाई वंश, ये तो फिर बढ़िया है, हमारा सपना पूरा हो जाएगा आगे चल के। मैंने बोला घर में दोबारा से रिटर्न प्रैक्टिस करी Bst और अकाउंट्स दोनों की? वंश ने बोला क्वेश्चन मार्क बन गया शक्ल के ऊपर। वंश कह रहा सॉरी सर ये नहीं करा। मैंने बोला अच्छा चल कोई बात नहीं, रिवीजन तो करी ही होगी ना पक्का, इतने दिनों से हम Chapter 1 कर रहे हैं, इतने अच्छे से स्टेप बाय स्टेप काम कर रहे हैं, ये तो सर करा ही होगा। लोहित सर ये तो सोच रहे हो आप? सर सॉरी सर ये बस ये दो चीज़ें नहीं करी। अरे सर ये दो चीज़ें नहीं करी तो यहाँ से लेकर यहाँ तक तो Coordination बना रहा, सबका साथ सबका विकास होता गया, लेकिन जब ये एलिमेंट नहीं पूरा हो पाया, ये एलिमेंट पूरा नहीं हो पाया, तो सर वो जो एंड गोल है ना वो कभी भी क्या नहीं हो सकता वंश, नहीं हो सकता। तो sir coordination is required at all levels. Sir ये बात तो Management की तरह हो गई, Management का भी एक फीचर आपने बनाया था कि Management परवेजिव है, रिक्वायर्ड एट ऑल लेवल्स। उसी हिसाब से Coordination भी हमें हर जगह पर चाहिए ही चाहिए होगा, इररिस्पेक्टिव वो कोई भी लेवल क्यों ना हो, चाहे फिर वो टॉप लेवल हो, पॉलिसीज बनाने वाले जो होते हैं वो हो, मिडल लेवल हो जहाँ पर हम लोग अलग अलग डिपार्टमेंट्स बना देते हैं, और चाहे फिर वो लोअर लेवल हो जहाँ पर वर्कर लोग काम करते हैं। उन सबके बीच में अगर Coordination नहीं होगा, इंटीग्रिटी नहीं होगी, यूनिटी ऑफ एक्शन नहीं होगा, हम जब तक हर बंदे के इंडिविजुअल इंटरेस्ट को कॉमन गोल की तरफ, जनरल इंटरेस्ट की तरफ, ऑर्गेनाइजेशन के गोल की तरफ नहीं लेके जा पाएँगे, तब तक सर वैसे सवाल ही नहीं उठता। ये तो वही है, फिर कोहली अपना सौ मारता जाए, इंडिया जीतने वाली नहीं है, हाँ कि ना? बस, तो ये बात तो हमें Coordination का मतलब समझाने के लिए काफ़ी है। अब हम बात करते हैं वंश किस चीज़ की, अब हम बात कर लेते हैं एक बारी Coordination के Features की। किसके? Coordination के। हाँ, तो अब हम बात कर रहे हैं Features ऑफ Coordination के। अभी हम लोगों ने बात करी, पूरा कॉन्सेप्ट पक्का करा कि Coordination होता क्या है, हमने उसकी डेफिनेशन की भी बात करी है, राइट। और हर तरीके से हर एग्जाम्पल के थ्रू हमने Coordination का मतलब सीखा। अब बात आती है कुछ खास बातें भी तो होंगी सर Coordination में। मैंने मतलब बिल्कुल अभी तक एक्चुअली मैंने आपको जो जो बातें बताई हैं वहीं से कहीं ना कहीं इसके Features भी निकल के आते हैं, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स कह लो या Features कह लो। नंबर वन मैं लिख रहा हूँ Coordination, Coordination integrates, Coordination integrates क्या? इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट्स, हाँ कि ना? ये तो वैसे भी बात क्लियर आ गई सर, अगर कॉमन फोकस या कॉमन गोल की तरफ अगर हमें जाना है तो हमें ग्रुप एफर्ट्स को साथ में लेके चलना पड़ेगा। मतलब इंडिविजुअलिज्म छोड़ के, ये सिर्फ अगर अपना सोचे, ये भाई साहब भी सिर्फ अपना छोड़ सोचे तो बात नहीं बनेगी। हमें उनके इंडिविजुअल इंटरेस्ट को वंश क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा ग्रुप गोल की तरफ, तभी हमारा कॉमन गोल अचीव हो सकता है। इनको भी साथ में लेके चलो, इनको भी साथ में लेके चलो, सबको साथ में लेके चलो, ताकि हमारा क्या अचीव हो जाए वंश। सिंपल सी बात है सर, वैसे भी Management एक ग्रुप एक्टिविटी थी, सबके मिल, सब लोग मिल के साथ में काम करते थे तभी बात बनती थी। अकेला Management का प्रोसेस कोई नहीं संभाल सकता, हमें कुछ बंदों की जरूरत पड़ती है। और Coordination हमें उ-, उसी को, इसी इंटीग्रेट का मतलब एक साथ ही तो है, सबको साथ में लेके चलना। तो खुद देखो ना, ये तीनों अगर इंडिविजुअलिज्म से काम करेंगे, पर्सनल ऑब्जेक्टिव से सिर्फ काम करेंगे, तो ऑर्गेनाइजेशन का गोल तो कभी सवाल ही नहीं उठता कि कभी पूरा हो पाए। ये अपना करता चले लेकिन इतने अच्छे तरीके से कोऑर्डिनेट करे कि इसको मदद मिल जाए, ये इतने अच्छे से काम करे कि इसको मदद मिल जाए। तभी याद करो जो पीछे एग्जांपल लिया था जिसमें मैंने बोला था कि हमें ऑर्डर मिला है कितने पेन्स का, दस हज़ार यूनिट्स का जो सपना था ना पेन्स का, वो तभी पूरा हो पाएगा जब हर बंदा मिलके काम करेगा। और वो ऑब्वियसली एक कौन सी एक्टिविटी है, वो सर एक ग्रुप एफर्ट्स है, ग्रुप एक्टिविटी है। हाँ कि ना? क्लियर होगी बिल्कुल। अब बात आती है सेकंड पॉइंट हमारा जो आता है फीचर का। पहला हो गया Coordination इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट्स, साथ साथ याद भी करते हुए चले वंश, तभी क्लियर होगी सारी बातें। सेकंड है Coordination ब्रिंग, वंश, Coordination brings unity of action. ये ऊपर वाली बात से रिलेटेड बात ही है, बड़े ध्यान से अगर आप अपने आप सोचेंगे तो आपको खुद को भी इसका आंसर मिलेगा। वैसे तो यूनिटी ऑफ एक्शन, यूनिटी का मतलब तो वही वाली बात है, सबका साथ सबका विकास, मतलब ग्रुप एफर्ट्स की बात ही हो गई, एक साथ चलना मतलब। इसका मतलब यहाँ पर वही बात है कि हमें क्या होगा, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हमारे पास अवेलेबल होते हैं, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग, परचेज डिपार्टमेंट अलग, सेल्स डिपार्टमेंट अलग, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग, मार्केटिंग डिपार्टमेंट अलग। अगर इन सबको कॉमन गोल की तरफ लेके जाना है, ये सपना अगर पूरा करना है, तो इन सबको भी अपने अपने जो इनके एक्शंस हैं, अपने अपने जो इनके काम हैं, उनको यूनिटी के साथ, मतलब एक साथ मिलके कोऑर्डिनेट करके सर, तालमेल के साथ एक दूसरे को अपने डीमेरिट्स और मेरिट्स बता के, कि परचेज वाला बता के चले कि भाई मेरे पास अभी इतना ही माल आया है तो आप इतने की ही प्रोडक्शन कर पाओगे। प्रोडक्शन वाला सेल्स वाले से कोऑर्डिनेट करके चले कि भाई मेरे पास प्रोडक्शन के लिए इतना ही माल आया है तो आप दस हज़ार का ऑर्डर मत लो, अभी सिर्फ कितने ऑर्डर ही लो, फाइव थाउजेंड पेन्स का ही ऑर्डर लो। अगर इस तालमेल से बात चलती रहेगी तो सच बताओ ऑर्गेनाइजेशन की रेपुटेशन पर भी ना तो कोई फर्क आएगा, बल्कि रेपुटेशन क्या हो जाएगी, इनकी रेपुटेशन बढ़ती जाएगी, बशर्ते ये लोग इंडिविजुअलिज्म छोड़ के अपने एक्शंस में यूनाइट हो जाएं, सब लोग एक साथ मिलके बात करें, तभी ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव होगा। कोई दिक्कत तो नहीं। थर्ड जो फीचर है वो बहुत बढ़िया और वो बहुत आसान भी है सर। कौन सा? ये वही है, coordination is a continuous process. Coordination is, coordination is continuous process. Sir ये तो ऑब्वियस बात है, एक बारी थोड़ी ना हम टेन थाउजेंड पेन्स बेच रहे हैं बस। उन दस हज़ार पेन्स के लिए अगर हमें आपस में सारे डिपार्टमेंट्स को Coordination की ज़रूरत थी, परचेज वाला प्रोडक्शन के साथ लिंक्ड था, प्रोडक्शन वाला फिर सेल्स से लिंक था, तो ये एक बारी का प्रोसेस थोड़ी ना हुआ सर। आगे चल के फिर पता नहीं किसी और चीज़ का भी ऑर्डर मिल सकता है, रजिस्टर्स का मिल सकता है, मार्कर्स का मिल सकता है, पेंसिल्स का मिल सकता है, और अलग-अलग चीज़ों के मिल सकते हैं। तो Coordination फिर से हमें हर जगह पर रिक्वायर्ड होगी और हर समय ही रिक्वायर्ड होगी। जब हम अपना प्रोसेस वन कंप्लीट करेंगे और प्रोसेस क्या स्टार्ट हो जाएगा, प्रोसेस टू, वहाँ पर भी Coordination. फिर प्रोसेस टू के बाद प्रोसेस थ्री जब हम स्टार्ट करेंगे फिर Coordination चाहिए होगा। फिर ऐसे चल करते करते हमें हर लेवल पर Coordination की रिक्वायरमेंट तो होगी होगी। सबका साथ सबका विकास सर, सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत तो नहीं। फीचर नंबर फोर है coordination is Coordination is all pervasive. ये बात हम लोग Management के Features के वक्त भी कर चुके हैं। परवेजिव का मतलब ही होता था sir required at all levels. ये बात मैंने अभी पीछे भी बताई है कि Coordination की रिक्वायरमेंट सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ टॉप लेवल वालों को होती है, टॉप लेवल वालों को भी Coordination चाहिए सर, मिडिल लेवल वालों को भी चाहिए। अभी आपने पीछे बताई भी थी सारी बातें। टॉप लेवल वाले वो होते हैं जो क्या फ्रेम करते हैं, पॉलिसीज बनाते हैं। अब पॉलिसीज कोई एक बंदा अकेले बना के थोड़ी ना बैठ जाएगा, या आपस में जब तक तालमेल नहीं करेंगे किनसे भी, मिडिल लेवल वालों से, कि जिन्होंने अगर फर्दर चल के क्या बनाने हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट बनाने हैं, सब अगर एक दूसरे के साथ बातचीत करके चलेंगे तभी तो आसानी से डिपार्टमेंट बन पाएगा। और लोअर लेवल वाले जो वर्कर्स हैं उनके साथ भी अगर हम Coordination नहीं करेंगे तो वो सबसे ज़्यादा ग्राउंड लेवल पे है, आउटपुट बनाने वाले बंदे तो लोअर लेवल पे है ना वर्कर्स, आउटपुट इन्होंने बनानी है। अगर आप इनसे भी पूछ लो कि इनको किस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, किस तरीके की फैसिलिटीज़ चाहिए, तभी तो टॉप लेवल वाले फिर उससे रिलेटेड क्या बनाएँगे, पॉलिसीज बनाएँगे। बताओ तो क्या टॉप लेवल वालों और लोअर लेवल वालों में Coordination चाहिए कि नहीं चाहिए वंश? क्योंकि लोअर लेवल वाले अपने रिक्वायरमेंट अल्टीमेटली तो किसको ही बताने वाले हैं, टॉप लेवल को। अगर उनके बीच में Coordination ही नहीं है तो कभी भी क्या टॉप लेवल वाले अच्छी पॉलिसीज़ बना पाएँगे, अच्छी स्ट्रैटेजीज बना पाएँगे? और अगर अच्छ-, अच्छी स्ट्रैटेजी सर बनेगी नहीं तो सर फिर से वही वाली बात है, समस्या में आ जाएगा हमारा क्या, हमारा कॉमन गोल समस्या में आ जाएगा, हमारा कॉमन गोल कभी अचीव नहीं हो सकेगा। कोई दिक्कत तो नहीं वंश? Feature number fifth, fifth feature जो है वो बहुत बढ़िया है कि coordination, coordination is the responsibility, is the responsibility, किनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है Coordination कराना लोगों के बीच में, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में तालमेल बनवाने की जिम्मेदारी किसकी है? Of obviously sir, of all, of all वंश, हाँ मैनेजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जो हम कह रहे हैं आपस में सबका तालमेल बना रहे, हारमोनी बनी रहे, प्यार मोहब्बत बनी रहे, वो Coordination है उसका मतलब तो। लेकिन वो Coordination कराने की जिम्मेदारी किसकी? बिल्कुल ना, हाँ बिल्कुल मैनेजर के ऊपर जिम्मेदारी आ गई Coordination कराने की, ठीक है ना, बिल्कुल। जैसे कि जो टॉप लेवल वालों की अगर मैं बात बोलूँ, टॉप लेवल वाले क्या करते हैं वंश, अभी मैंने बताया था, बार बार मैंने बताया, पॉलिसीज बनाते हैं, सारे अपने प्लान ऑफ एक्शंस बताते हैं। किनको बताएँगे? जो उनसे जूनियर है, मतलब अपने सबॉर्डिनेट्स को, हाँ के ना, अपने सबॉर्डिनेट्स को वो समझा देंगे कि भाई ये ये हमारी पॉलिसीज हैं, इस इस तरीके हमारा प्लान ऑफ एक्शन रहेगा, इस तरीके से कैरी होना चाहिए। तो ये बात टॉप लेवल वालों ने सबॉर्डिनेट से Coordinate करी कि नहीं करी? और सर फिर अगला लेवल कौन सा था सर?
मिडल लेवल वाले क्या करेंगे? मिडल लेवल पर बैठे हुए मैनेजर्स जो क्या करेंगे, अलग अलग डिपार्टमेंट्स के, production department, purchase department, sales department, finance department, marketing department, हर एक लेवल पे बैठे हुए जो फर्स्ट लाइन या टॉप लेवल के जो मैनेजर्स होते हैं वो एक दूसरे से भी क्या करेंगे, आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे, हाँ कि ना। और फिर जो कहाँ पर बैठे हैं लोअर लेवल के ऊपर जो बंदे होते हैं उनको हम सुपरवाइजर्स बोलते थे, हाँ कि ना। अब सुपरवाइजर्स क्या करेंगे, सुपरवाइजर्स ही सबसे क्लोज है किनके, है ना, लोअर लेवल पे, क्योंकि जो काम करने वाले वो होते हैं वर्कर्स मतलब, और सुपरवाइजर वो होते हैं जो उनसे काम कराता है। सुपरवाइजर भी ये चेक कर रहा होगा कि वर्कर्स अकॉर्डिंग टू प्लान्स काम कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ये सब एक दूसरे में आपस में क्या कर रहे हैं सर, Coordination ही तो कर रहे हैं, तालमेल ही तो दे रहे हैं। सबका साथ सबका विकास और ऑर्गेनाइजेशन का गोल भी तभी अचीव होगा जब मैनेजर्स अपनी ड्यूटी को अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे और हर चीज़ के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। कोई दिक्कत तो नहीं है। और लास्ट जो आज की टॉपिक है वो है हमारा फीचर नंबर सिक्स, जो कि है बहुत ही आसान, जो कि है coordination is a deliberate function. Is a वंश डेलिबरेट क्या होता है? वंश का आ, मैं कह रहा हूँ वंश का मतलब, सॉरी, डेलिबरेट का मतलब है अपनी इच्छा से, अपनी विलिंगनेस से। एग्जाम्पल वंश, ये जो लेक्चर्स हैं वो सब Youtube पे जाते हैं कि नहीं जाते हैं? जुड़ने वाले मान लो अभी कितने सब्सक्राइबर्स हैं, मान लो एग्जाम्पल है, ये 500 वो व्यूअर्स हैं जो मेरी अकाउंट्स की और Bst की जो अभी हम लोगों ने स्टार्ट करी है कोरोना के इस प्रॉब्लम में, क्लास वन से हम लोगों ने अपनी जर्नी शुरू करी है अकाउंट्स की भी और Bst की भी। तो कहने का मतलब ये है, ये 500 में से सिर्फ मैं कह रहा हूँ 230 या 235 मैक्सिमम लोग हैं जो अकाउंट्स और Bst की Videos क्लास नंबर वन से देख रहे हैं। अब बताओ मैं जितना मर्जी चाह लूँ, जितने मर्जी एफर्ट्स क्यों ना कर लूँ Videos बनाने के लिए स्टूडेंट्स के लिए कि भाई कोरोना में समय बर्बाद नहीं होना चाहिए, गाड़ी चलती रहनी चाहिए बढ़िया तरीके से, लेकिन सिर्फ उसका बेनिफिट्स कितने स्टूडेंट्स उठा रहे हैं? तो सर वो Coordination भी एक डेलिबरेट फंक्शन है। आप लोगों को कितना, स्टूडेंट्स को कितना अपने साथ जोड़ने की कोशिश करो उनके भले के लिए, उनका कॉमन गोल अचीव कराने के लिए कि उनकी नॉलेज भी बढ़ती रहे। और जो 100 नंबर का सपना लिया था हम लोगों ने सेशन 2020 और 2021 सेशन के लिए, वो सपना कोरोना के होते हुए भी पूरा हो सके।
लेकिन सर ये तालमेल जो हुआ वो एक डेलिबरेट फंक्शन है सर, खुद की विलिंगनेस वाली बात है। आप किसी को गुस्सा करके अपने साथ जुड़ने की आदत नहीं बना सकते हैं, ये तो सेल्फ विलिंगनेस है, जो चाहता होगा वही Coordination कर पाएगा, जोर जबरदस्ती से Coordination होने वाली नहीं है। ये तो खुद की अच्छी वाली बात है कि हम इस तरीके से तालमेल बनाए, इतना अच्छा मोटिवेशनल स्पिरिट रखें ताकि सब लोग Coordination खुद ही करने के लिए तैयार हो जाए। तो ये एक डेलिबरेट फंक्शन है, मतलब सेल्फ विलिंगनेस वाली बात है, अपनी इच्छा अनुसार ही होगा। ये बात तो ठीक है, तो कोई दिक्कत लगी है तो बताओ। ये आज हमने Coordination की बात करी है, हम लोगों ने Meaning की भी बात कर ली, Features की भी बात कर ली, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक बार इसकी इंपॉर्टेंस की भी बात कर लेंगे। तो हमारा पूरा चैप्टर बढ़िया तरीके से क्लोज हो जाएगा। और उसके बाद याद रखना एमसीक्यूज हम लोगों ने करने हैं ऑनलाइन, ठीक है, एमसीक्यूज करने हैं, उसकी Videos भी बनेंगी और बाकी स्टूडेंट्स को तो एमसीक्यूज के PDF मिल जाएंगे। इस नंबर पर व्हाट्सअप करके उनको PDF के लिंक्स मिल जाएंगे और वो ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं Chapter 1 का। और बहुत जल्दी हम लोग एक Youtube वीडियो भी बनाएंगे जिसके अंदर हम लोग Chapter 1 के एमसीक्यूज को भी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है वंश।